सो हेलो फ्रेंड, मेरा नाम शिवशंकर है और आप देख रहे हैं Mobile Master SHIV। आज की मैं इस वीडियो में आपको अनबॉक्सिंग करने वाला हूं Flipkart SmartBuy की तरफ से जो 20000 mAh का पावर बैंक आता है उसको। साथ में मैं charging test, fast charging support करता है या नहीं करता है, एक साथ हम कितने फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं और इसका बैटरी परफॉर्मेंस कैसा है, ये सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो फाइनली हमारा बॉक्स जो खुल चुका है, तो हम इसके अंदर से अपना जो प्रोडक्ट है उसे निकाल लेते हैं। तो बॉक्स में और कुछ भी नहीं मिलता है, बॉक्स के अंदर एक बॉक्स मिलता है, उसके बाद ये बॉक्स खाली है तो इसे हम साइड कर लेते हैं। यहाँ पे फाइनली हमारा बिल है, तो बिल में बता दूँ कि हमें जो पड़ा है नाइन फोर्टी नाइन उनचास रुपये का पड़ा है। तो हमारा जो नौ सौ उनचास रुपये है वो बेस्ट जाएगा या फिर यूजफुल प्रोडक्ट है, ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही मैं आपको ये भी क्लियर कर दूंगा कि आपको ये ख़रीदना चाहिए या नहीं ख़रीदना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक और बॉक्स है जो काफ़ी प्यारा है और इस पर flipkart का ब्रांडिंग दिया हुआ है और पीछे कुछ एक कदम स्वच्छता की ओर कुछ क्यूआर कोड दिया हुआ है, साथ में कुछ प्रोडक्ट के बारे में इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, तो आप इसे भी पढ़ सकते हैं। तो हम इसे भी अब कट कर लेते हैं। तो हाँ, इसे कट करने के बाद अब हम फाइनली अपना पावर बैंक को निकालते हैं। तो फ्रेंड अभी तो पावर बैंक नहीं निकला है, इसके अंदर भी एक बॉक्स हमको मिल जाता है। अब इस बॉक्स को निकालने के बाद ये बॉक्स बिल्कुल खाली हो गया, तो इसे भी हम साइड कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, इस बॉक्स में हमारा वो फाइनली है वो पावर बैंक है, तो हम इसे निकाल लेते हैं। यहाँ पे इस बॉक्स में एक डेटा केबल भी मिलता है, तो अभी हम इसे साइड करते हैं। और यहाँ पे एक आपको यूज़र मैनुअल भी मिलता है, इसे आप पढ़ के आप अपने प्रोडक्ट को कैसे यूज कर सकते हैं और इसका क्या स्पेसिफिकेशन, क्या फीचर है, कैसे फंक्शन करता है, कैसे वर्क करता है। सिंगल लाइट ब्लिंक करता है तो आपको 25% रहेगा बैटरी, डबल लाइट ब्लिंक करता है तो 50% और ट्रिपल लाइट तो 75% और फोर लाइट ब्लिंक करता है तो 100%। ये सारा कुछ इन्फॉर्मेशन इसी प्रेम पत्र में लिखा हुआ है, तो आप इसे एक बार पढ़ लीजिएगा ताकि आपको प्रोडक्ट जो है यूज करने में कोई दिक्कत ना हो। तो हमने तो पढ़ लिया है मोटा मोटी, अब हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, तो हम इसे साइड कर लेते हैं। अब हमारा जो है और फाइनली आपको पावर बैंक दिखाते हैं। पावर बैंक मोटा है, थोड़ा सा वज़न भी होगा, लेकिन मैं इसे वज़न तो नहीं किया हूँ। तो यहाँ पे flipkart का आपको ब्रांडिंग मिल जाता है जो बहुत ही प्यारा लगता है। इसका डिज़ाइनिंग भी काफ़ी अच्छा है, ग्रिप भी हाथ में अच्छा बन रहा है। साथ में आपको एक U S B, two U S B और एक माइक्रो यूएसबी, एक टाइप सी, यानी कि चार चार कनेक्टर इसमें भर के दिए हुए हैं। दो आउटपुट के लिए है और दो इनपुट के लिए है। यहाँ पे एक आपको बटन मिल जाता है जिसे आप स्विच ऑन करके देख सकते हैं कि हमारा पावर बैंक को कितना चार्ज है। तो यहाँ पे दो लाइट ब्लिंक कर रहा है, यानी कि हमारा पावर बैंक अप्रॉक्स 50% चार्ज है।
अब फाइनली हम आपको एक डेटा केबल इसमें जो मिलता है उसको दिखा देते हैं कि कैसा है। तो ये डेटा केबल बहुत ही बेकार सा है, बहुत ही भद्दा सा है, बहुत ही ऑर्डिनरी क्वालिटी का है। इससे बढ़िया तो हमारे पास आई पोर्ट, जो आई पोर्ट रहता है दो सौ रुपये मिलता है गाना सुनने वाला, उसका डेटा केबल बेटर रहता है। तो चलिए मैं आपको एक बार कंपेयर करके दिखा देता हूँ कि जो हमारा आई पोर्ट में दिया है दो सौ रुपये में डेटा केबल, दो सौ रुपया के आई पोर्ट में उसमें साथ में डेटा केबल देता है जो ये है। ये देखने में उससे ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है, उससे ज़्यादा बेटर लग रहा है और ये फास्ट चार्जिंग और डेटा को भी सपोर्ट एक्चुअली में करता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ चार्ज होता है, आपको यहाँ से कंप्यूटर या फिर मोबाइल से आप डेटा को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पे डेटा केबल के बात मैं करूँगा तो काफ़ी ज़्यादा ही लो क्वालिटी का दिया हुआ है, काफ़ी कम पैसा, काफ़ी ही ऑर्डिनरी क्वालिटी का दिया हुआ है। बाकी मैं पावर बैंक की बात करूँ तो बिल्कुल ही बढ़िया है, वज़न भी ठीक है, वेट भी ठीक है, हाइट भी ठीक है और मोटाई भी कुछ ठीक ठाक है। अब मैं इसका Charging Test करके दिखाना हूँ तो ये हमारे पास Redmi Note 5 Pro है जो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। तो देखते हैं कि हमारा पावर बैंक है इसको फास्ट चार्जिंग मोड में चार्ज करता है या फिर नॉर्मल चार्जिंग मोड में चार्ज करता है। तो यहाँ पे हमने चार्जिंग को कनेक्ट कर दिया है। तो एक अच्छी बात इसमें है कि जैसे ही आप अपने मोबाइल को चार्जिंग में कनेक्ट करते हैं तो इसमें आपको स्विच टिपने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक चार्ज लेना स्टार्ट कर देता है। यहाँ पे हमारा फ़ोन जो है वो चार्ज हो रहा है, तो ये बहुत अच्छी बात है, ये बढ़िया बात है। अब हम इसमें सेकेंड फ़ोन चार्ज करके देखते हैं कि हमारा सेकेंड फ़ोन तो चार्ज नहीं ले रहा है, तो शायद इसका पिन ख़राब होगा क्योंकि कस्टमर का है, फ़ोन रिपेयरिंग के लिए आया है। तो हम सेकेंडरी फ़ोन में जियो का यूज करते हैं। तो जियो भाई, तो यहाँ पे जियो फ़ोन को हमने चार्जिंग कनेक्ट कर दिया है और जियो फ़ोन भी हमारा जो चार्ज ले रहा है और साथ में Redmi Note 5 Pro भी हमारा चार्ज ले रहा है। लेकिन एक डिसअपॉइंटिंग बात यह है कि यहाँ पे फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता है, नॉर्मल मोड में ही दोनों फ़ोन हमारा चार्ज हो रहा है, जबकि Redmi Note 5 Pro fast charging को सपोर्ट करता है। से आप फास्ट चार्जिंग की उम्मीद न रखें और कोई जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करें। Thanks for watching.